हेलो एवरीवन, इस video में मैं आपको बताऊंगा free fire को अपने laptop या Computer में कैसे डाउनलोड एंड इंस्टॉल करें। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं free fire को अपने laptop में खेल रहा हूँ। आप किस तरह से free fire को अपने laptop या Computer में इंस्टॉल करेंगे, दोनों में सेम प्रोसेस रहेगा। चलिए वीडियो में देखते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने एक एमुलेटर को ओपन किया हुआ है। इसका नाम मैं आपको आगे बताऊंगा और कैसे इसको डाउनलोड करना है वो भी आप, आपको आगे बताऊंगा। लेकिन इससे पहले आप ये देखिए कि free fire को यहाँ से इंस्टॉल कैसे करना है। जब आप इस एमुलेटर को इंस्टॉल करने के बाद ओपन करेंगे, कैसे इंस्टॉल करना है वो, वो मैं आपको आगे बताऊंगा, ठीक है। तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा ऐप सेंटर का, आप इस पर क्लिक करेंगे। ऐप सेंटर पर क्लिक करने के बाद थोड़ी प्रोसेस होने के बाद यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पर ऊपर आप देख सकते हैं search for games and apps, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। बस आपको यहाँ पर free fire लिखकर सर्च करना है। जैसे ही आप free fire लिखकर सर्च करेंगे तो जैसा कि आप देख सकते हैं free fire मैक्स यहाँ पर आ चुका है। आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने एक ऑप्शन आएगा इंस्टॉल का, आपको इस पर क्लिक करना है। इंस्टॉल पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर गेम डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाता है। तो यहाँ पर हमारा गेम लगभग डाउनलोड होने ही वाला है, बस हमें थोड़ा सा वेट और करना है। चौरानवे परसेंट हो चुका है, छियानवे, अट्ठानवे और फाइनली डाउनलोड हो चुका है। अब गेम जो है वो इंस्टॉल हो रहा है। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर इंस्टॉलिंग लिखा हुआ आ चुका है। तो फाइनली यहाँ पर free fire जो है वो हमारे laptop में इंस्टॉल हो चुका है। अब बस यहाँ पर आपको इसे प्ले करने के लिए लॉन्च पर क्लिक करना है। जैसे कि मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा गेम जो है वो ओपन हो चुका है। तो मैं इस गेम को पहले फुल स्क्रीन में कर लेता हूँ। मैं फिलहाल इसको यहाँ से एग्जिट कर देता हूँ, exit to lobby. Okay, finally मैं लॉबी में आ चुका हूँ। और यहाँ से अब आप कुछ भी कर सकते हैं, सेटिंग वगैरह आप अपने laptop या Computer की स्पेसिफिकेशन के हिसाब से देख लीजिए, जो भी स्पेक्स हैं, कैसा प्रोसेसर है, कितनी ग्राफिक्स दिखा रहा है। बाकी स्टार्ट पे क्लिक करके आप यहाँ से नया गेम भी खेल सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक गेम शुरू कर दिया है। अब बस आपको यहाँ से जंप करने के लिए क्या करना है, एफ बटन अपने कीबोर्ड का प्रेस करना है और माउस से आप इस गेम को खेल सकते हैं, ठीक है। मैंने ये तो आपको बता दिया किस तरह से आप इसको अपने laptop में इंस्टॉल करेंगे। बट अब बारी है जिस एमुलेटर के थ्रू हमने इसे अपने Computer या laptop में इंस्टॉल किया है, अब उस एमुलेटर को हम कैसे डाउनलोड या इंस्टॉल करें। तो एमुलेटर को इंस्टॉल करने के लिए सबसे पहले आपको अपने क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है या किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। आपको यहाँ पर सर्च करना है ब्लू स्टैक।
ये एक एमुलेटर है जिसके मदद से हम जो मोबाइल के गेम्स हैं तो वो हम pc वगैरह में खेल सकते हैं। आपको यहाँ पर पहली वेबसाइट पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर ब्लू स्टैक टेन का एक ऑप्शन है और यहाँ पर एक डाउनलोड ब्लू स्टैक्स फाइव का ऑप्शन है। अगर आपका pc जो है, आपका जो laptop या Computer है उसमें रैम कम है और प्रोसेसर थोड़ा हल्का है तो आप ऐसा कर सकते हैं, ब्लू स्टैक फाइव को डाउनलोड कर सकते हैं। सिंपली आपको यहाँ पर डाउनलोड पर क्लिक करना है। ब्लू स्टैक की एक फाइल डाउनलोड हो जाएगी। फाइल डाउनलोड होने के बाद बस आपको क्या करना है, अपने pc में इसको इंस्टॉल कर लेना है। जिस तरह से हम नॉर्मली सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करते हैं आप वैसे ही इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। अगर आप इस एमुलेटर की मदद से अपने Computer या laptop में free fire को चला पाए हैं तो आप कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर नहीं चल रहा है तो भी कमेंट करना, साथ में अपने Computer की स्पेक्स ज़रूर लिख देना, जिसकी मदद से मैं आपको ये बता पाऊंगा कि कौन से एमुलेटर की मदद से आप अपने laptop या Computer में free fire को चला सकते हैं। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में।